सब्सक्राइब फो एवरी टाइम नूव अपडेट्स और प्रेस बेल आइकन फो होट नोटिफिकेशन्स स्वागता दोस्ते एक बार फिर से टेकट चैनल के उपर दोस्ते इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं xiaomi के alpha smartphone के बारे में company ने जो इसकाichen पर एकods model ready कर लिया दोस्तों काफी सारी में कमिया हो सकती है क्योंकि use करना नहीं आता है normally smartphone के उपर यहाँ पर एक display होती है लिगां इंसाइड में हमारेs smartphone के कुछ भी नहीं होता है लेकर ये वाला alpha जो है फिर कुछ अधर कीज है वो यहाँबर आपको नहीं देखने को मिलेंगी साथ ही जो है आपर चार्जिंग का कनेक्टर भी नहीं मिलेगा 3.5 mm का हेड़पॉन जैक भी नहीं मिलेगा इस पिकर्स भी जो है उसी पट्टी के अंदर यहाँपर लगाए गए है कुल मिलाकर एक ऐसा फोन जिसके हर तरफ यहाँपर डिस्पले है तो इसके कुछ प्रोज और कौन्स भी होंगे प्राइस की भी बात करेंगे इस्पेस्विकेशन की भी बात कर रहे है दोस्तों इस व वीडियो को आरम करते हैं तो दोस्तों बात कर रहे हैं इस वाले फोन की यानि स्याओमी का एलफा एलफा नाम से आपर लगता है कि यह कि फ्यूचर वाला फोन काफी पहले आपर लेकर आ गया है स्याओमी 2020 में से लॉंच करने की घोशना की है यहाँपर सैमसंग के वी आरो तरफ बिस्पले है तो यहाँपर कहां से आप इसे पकड़ेंगे लेकिन इसका भी स्यूचर कंपनी ने ढूंडा है अगर आप पकड़ेंगे तो यहाँपर डूल फिंगर टच अगर होता है इस फोन के अंदर नॉर्मली तो वहाँपर काम ही नहीं करेगा यह वाला स् गेमिंग के लिए आज से इसकी बात करें तो यहाँपर 3,4,5 तक फिंगर्स वाला टच स्क्रीन चाहिए तभी तो जहांगर गेमिंग हो सकती है तो इस फोन के अंदर आपको काफी बढ़िया से सुपर मोली डिस्पले तो मिल जाती है पूरी तरह से साथ ही जब पीछी की तरह से साथ यावर फोर रियर कैमरा तक हो जकते हैं 64 मेगा पिक्सल से लेकर 108 मेगा पिक्सल तक का दोस्तों इसमें आपको गैमरा मिल जाएगा बात करें दोस्तों कुछ और स्पिकेसिंग की आपर जोई स्नाफ डेगन का 855 प्लस अभी तक कंपनी का दावा कि यह वाला CPU इसमें रहेगा दोस्तों इसमें रैम की बात करें तो लगवग 12GB का RAM आपको इसमें मिल जाएगा इस्टोरेज की बात करें तो 512GB का जोई इसके अंदर यहाँ पर wireless charging का ही यूज किया जाएगा तो wireless charging के साथ यहाँ पर 28W की पार्ट charging भी आपको इसमें मिल जाएगी डेटा ट्रेवल करने की बात करें तो इसके अंदर कुछ नया option आपको मिलेगा जिसे डेटा ट्रेवल आप कर पाएंगे या फिर कुछ wireless connectivity दी जाएगी जिसे जो आप अपने PC के साथ स्मार्टफोन को connect कर पाएं और बात करें इसमें memory card डलने की तो दोस्तों वो तो इसमें नहीं डल पाएगा क्योंकि इसमें ऐसी जगए आपर छोड़ी ही नहीं है जिसे हैं कि memory card इसके अंदर डाला जाए तो चारा तरफ डिस्प्ले होने के इसाब आप से मुझे लगता है कि पता नहीं किस प्रकार से इसे आपर बनाया जा रहा है एक और वीडियो में हम इसकी बात करेंगे कुल मिलाकर अभी तक यही जानकारी इसके बारे में मिली थी जल्दी दूसरी जानकारी मिलते ही एक और वीडियो मापके आपर देने वाला हूं Xiaomi के इस स्मार्टफोन के बारे में जो किये कि युनिक साथ सारी दुनिया से अलग सा अगर किर गया तो तूट गया मतलब काफी संबाल के इसको रखना पड़ेगा अगर गलती से फोन गिर जाता तो इतना महेंगा पड़ेगा इसका डिस्पले चेंज करवाना कि बस पूछि झाल झाल